Hello friends, welcome to GK Kraze. Friends, आज के वीडियो में आपके Railway के Group D Exam में अब तक के जितने भी Biology यानी जीव विज्ञान के सवाल पूछे गए हैं सभी को एक साथ डिस्कस करेंगे। वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा अगर आपका एग्जाम अब तक खत्म नहीं हुआ है तो। सभी क्वेश्चन को दोस्तों मैंने bilingual लिया है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। तो सब मिला करके दोस्तों पिछले छः शिफ्ट में पूछे गए पूरे चालीस सवाल मुझे मिले हैं, सारे के सारे रियल क्वेश्चन हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मैंने सभी डायग्राम का भी सवाल लिया है जिनका एग्जाम दोस्तों अब तक खत्म नहीं हुआ है। इस वीडियो से आपको सबसे ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। तो इसका जो pdf है दोस्तों हमारा GK Kraze application से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों अब तक के जितने सवाल पूछे गए हैं उसका pdf है यहाँ पे, और केमिस्ट्री का भी pdf है, अब तक के जितने सवाल केमिस्ट्री से जो पूछे गए थे, और Biology का दोस्तों यहाँ पे मैं डाल दूंगा वीडियो अपलोड होने के एक घंटे बाद। तो चलिए दोस्तों पहला सवाल देखते हैं। ये सवाल अठारह august थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था। वसा के पायसीकरण में क्या आवश्यक होता है, यानी एमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स में दोस्तों किसका आवश्यक होता है? बाइल जूस यानी पित्त का आवश्यक होता है। और ये याद रखिए दोस्तों बाइल जूस ये लीवर यानी यकृत के द्वारा सिक्रेट किया जाता है, और ये दोस्तों एक एंजाइम नहीं है, ये भी आपके शिफ्ट में पूछा जा सकता है। Bile juice is not a enzyme, याद रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, जड़ों से नया पौधा किसमें से निकलता है, यानी वेजिटेटिव प्रोपागेशन के माध्यम से दोस्तों कौन सा पौधा निकलता है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, अगर आपके ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है, स्वीट पोटैटो, डाहलिया, ब्लैकबेरी, इन सब में दोस्तों वेजिटेटिव प्रोपागेशन रूट्स के माध्यम से होता है, यानी जड़ों से नया पौधा निकलता है। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था डायग्राम से, सेकंड शिफ्ट अठारह august का सवाल है, महाशिरा को चिन्हित करें। यानी यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये है महाशिरा, ये वाला इंग्लिश में भी यहाँ पे देख सकते हैं, ये है इन्फीरियर वेना कावा, और ये है दोस्तों एओर्टा, याद रखिएगा, और ये है यूरिनरी ब्लैडर यानी मूत्राशय। और इस डायग्राम को दोस्तों रट लीजिएगा ठीक से, आने वाले शिफ्ट में भी पूछा जा सकता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, कौन सा उत्सर्जन अंग नहीं है? जो आपके ऑप्शन में दिए गए थे उनमें से कौन सा एक्सक्रीटरी ऑर्गन नहीं है? छोटी आंत दोस्तों दिया गया था, यानी स्मॉल इंटेस्टाइन दिया गया था, ये एक उत्सर्जन अंग नहीं है दोस्तों, ये एक डाइजेस्टिव अंग है, यानी एक पाचन अंग है। ये अठारह august का थर्ड शिफ्ट में पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल है, अगर पेड़ पौधे, नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, अगर पौधे प्रकाश संश्लेषण की जगह श्वसन ज़्यादा करेंगे तो क्या प्रभाव पड़ेगा? यानी दोस्तों अगर वो फोटोसिंथेसिस से ज़्यादा रेस्पिरेशन करेंगे तो क्या प्रभाव पड़ेगा दोस्तों? तो ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। आसान सवाल है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, जीन से आधारित कथन दिया गया था। जीन दोस्तों अनुवंशिकता का मूलभूत शारीरिक इकाई है, ये किससे बना होता है? डीएनए से बना होता है। यानी दोस्तों ये physical and functional unit of heredity है जीन। ओके, इसके आधारित कथन सब दिए गए थे। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, पौधे ऑक्सीजन कब उत्सर्जित करते हैं, यानी when do plants emit oxygen? से आंसर होगा दिन के समय करते हैं, प्रकाश संश्लेषण यानी फोटोसिंथेसिस द्वारा। first shift अठारह august का सवाल है।
दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, पौधे में कार्बोहाइड्रेट किस रूप में स्टोर होता है? तो in which form carbohydrate store in plant, तो स्टार्च के फॉर्म में स्टोर होता है, याद रखिए स्टार्च के फॉर्म में। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, बीजाणु निर्माण द्वारा जनन कौन करता है, यानी स्पोर फॉर्मेशन के द्वारा कौन रिप्रोडक्शन करता है? मॉस, मॉस एंड फर्न्स, ये दोनों करते हैं, जो कि आपके ऑप्शन में दिया गया था। और ये भी याद रखिए दोस्तों, राइजोपस, म्यूकर, ये सारे के सारे कवक जीवाणु निर्माण से रिप्रोड्यूस होते हैं। उसके बाद हाइड्रा, प्लानेरिया पुनर्जनन से होते हैं। हाइड्रा ईस्ट में दोस्तों मुकुलन होता है और द्विखंडन दोस्तों किसमें होता है? एमीबा, पारामोसियम, लिस्मानिया। ये first shift 18 august में पूछा गया था। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, पौधे में फ्लोएम की दिशा क्या होता है, यानी डायरेक्शन ऑफ फ्लोएम क्या होता है? एक डायग्राम दिया गया था, तो इसका सही आंसर दोस्तों जो दिया गया था दी दिशागामी होता है, और जबकि जाइलम दोस्तों क्या होता है, ये ऊर्ध्वगामी होता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, मेडुला को आपको चिन्हित करना था। एक डायग्राम दिया गया था आपका एनसीईआरटी का किताब का, ये ब्रेन का डायग्राम दिया गया था, यहाँ पे मेडुला को चिन्हित करना था। यहाँ पे देख सकते हैं ये है मेडुला। ओके, तो बाकी के भी जितने पार्ट्स हैं सभी को याद कर लीजिएगा, आने वाले शिफ्ट में पूछा जा सकता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है कि निम्न में से कौन सा नॉन बायोटिक इन नेचर है, यानी अजैविक घटक कौन सा है? तो सॉइल यानी मिट्टी जो आपके ऑप्शन में दिया गया था सही आंसर हो जाएगा। याद रखिए दोस्तों और भी कुछ एबायोटिक फैक्टर हैं, जैसे कि water, air, soil, sunlight, minerals, ये सारे के सारे एबायोटिक फैक्टर हैं। और साथ साथ दोस्तों बायोटिक फैक्टर को भी याद रखिए, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म और दोस्तों पेड़ पौधा सब बायोटिक फैक्टर में आ जाएगा। किसी भी गैस, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ये सारे के सारे अजैविक यानी एबायोटिक फैक्टर में आ जाएंगे। तापमान हो गया, लवण, कार्बन, वायु, ये सारे के सारे एबायोटिक फैक्टर। ये दोस्तों 18 august का first shift में पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल दोस्तों है, which animal sex not genetically determined, यानी कौन सा, कौन सा पशु का लिंग अनुवंशिकी रूप से निर्धारित नहीं होता है किस ऑर्गेनिज्म का? तो स्नेल यानी घोंघे में इसका सही आंसर हो जाएगा, जो कि आपके ऑप्शन में दिया गया था। और दोस्तों ये भी याद रखिए, क्रोकोडाइल, एलिगेटर्स, टर्टल, इन सब का दोस्तों जो सेक्स डिटरमाइन होता है यानी जो लिंग निर्धारित होता है वो एनवायरमेंटल फैक्टर से होता है। और दोस्तों 18 august का first shift में और एक सवाल भी इसी से पूछा गया था, इसी डायग्राम से आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी उत्सर्जन तंत्र का डायग्राम से सवाल पूछा गया था। और यहाँ पे पूछा गया था एड्रेनल ग्लैंड कहाँ होता है, तो एड्रेनल ग्लैंड जो है दोस्तों वो यहाँ होता है, देख सकते हैं किडनी के ऊपर होता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, what happens in diastolic heart condition, यानी डायस्टोलिक हृदय की स्थिति में क्या होता है? तो दोस्तों ये सवाल थर्ड शिफ्ट 17 august को पूछा गया था। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, हार्ट का लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, वो स्टीफ हो जाता है, जिससे कि दोस्तों हार्ट बीट नहीं हो पाता है, डिटेल्स में डाल दिया है। तो ये आपके ऑप्शन में दिया गया था।
जो कि सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, कौन सा गर्भ निरोधक गर्भाशय के भीतर शुक्राणुओं के फेगोसाइटोसिस को बढ़ाता है, यानी which contraceptives increases the phagocytosis of sperms within the uterus. IUD इसका सही आंसर होगा आईयूडीएस, इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस। सत्रह अगस्त थर्ड शिफ्ट का ये सवाल है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, नेफ्रॉन में कौन सा पदार्थ पुनः अवशोषित होते हैं, यानी रीअब्जॉर्ब नेफ्रॉन में कौन से सब्सटेंस होते हैं? तो ग्लूकोज होता है, एमिनो एसिड्स होता है एंड सोडियम क्लोराइड यानी लवण होता है। ये भी सत्रह अगस्त थर्ड शिफ्ट का सवाल है। तो नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, गल ब्लाडर को आपको लोकेट करना था, कहाँ पे? ये जो डायग्राम दिया गया है डाइजेस्टिव सिस्टम का, यहाँ पे लोकेट करना था गल ब्लाडर कहाँ पे है। तो देख सकते हैं दोस्तों जो लीवर है यानी यकृत है उसके नीचे है गल ब्लाडर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, Which process takes place in guard cell, यानी गार्ड कोशिकाओं में कौन सी प्रक्रिया होती है? गार्ड सेल दोस्तों ऑस्मोटिक प्रेशर यूज करते हैं स्टोमाटा को ओपन एंड क्लोज करने के लिए, यानी दोस्तों रक्षक कोशिकाएं यानी जो गार्ड कोशिकाएं होते हैं ये रंध्रों को खोलने और बंद करने के लिए ऑस्मोटिक दबाव का उपयोग करती हैं। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, which of the cell can change its shape, यानी कौन सी कोशिका अपना आकार बदल सकती है? तो डब्ल्यू बी सी दोस्तों इसका सही आंसर होगा, मानव शरीर के जो श्वेत रक्त कोशिकाएं हैं ये दोस्तों अपना आकार बदल सकते हैं। ये सत्रह अगस्त थर्ड शिफ्ट का सवाल है। नेक्स्ट सवाल है, श्वसन यानी रेस्पिरेशन में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन होती है और साथ साथ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज होता है। ओके, तो रेस्पिरेशन यानी श्वसन में कौन सी प्रक्रिया होती है, ये सवाल पूछा गया था। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, कौन सा अलैंगिक जनन का प्रकार नहीं है, ये सवाल पूछा गया था। अलैंगिक जनन यानी असेक्सुअल रिप्रोडक्शन का प्रकार कौन सा नहीं है? तो पहले जान लीजिए जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के छह प्रकार होते हैं। पहला है बाइनरी फिशन यानी द्विखंडन, ये किसमें होता है? एमीबा, पारामोसियम, लिस्मानिया, इन सभी को दोस्तों जरूर आपको याद रखना है। और बहुविखंडन किसमें होता है? प्लाज्मोडियम में होता है। और बडिंग यानी मुकुलन किसमें होता है? हाइड्रा एंड ईस्ट में होता है। बीजाणु का बनना दोस्तों ये जो रिप्रोडक्शन का टाइप है इसमें स्पोर फॉर्मेशन होता है। और याद रखिए पुनर्जनन यानी रीजनरेशन, खंडन यानी फ्रैगमेंटेशन, और छठा है कोशिका प्रवर्धन यानी वेजिटेटिव प्रोपागेशन। ये छह प्रकार हैं। तो ये आपके ऑप्शन के ऊपर इसका आंसर डिपेंड करता है कौन सा अलैंगिक जनन का प्रकार नहीं है। दोस्तों और एक महत्वपूर्ण बात, मैंने पिछले पाँच साल के railway exam में जितने भी सवाल पूछे गए थे biology से सभी को यहाँ पे डाल दिया है हमारा एप्लीकेशन में, क्विज के फॉर्मेट में यानी टेस्ट सीरीज के फॉर्मेट में, सभी में बीस क्वेश्चन है एक टेस्ट में। इसी तरह दोस्तों मैंने सब मिला करके सिर्फ एक हज़ार सवाल ही डाला है biology के, सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं, यहीं यहीं से दोस्तों आपके शिफ्ट में आने वाले शिफ्ट में भी पूछे जा सकते हैं। अब तक दोस्तों हमारा एप्लीकेशन से दस सवाल पूछे जा चुके हैं biology के।
सभी को एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, quiz के फॉर्मेट में है। सभी क्वेश्चन को यहाँ पे 10 सेकंड आपको करने के लिए मिलेगा। जितना फास्ट रिवीजन हो सके दोस्तों, केमिस्ट्री के भी सवाल हैं, फिजिक्स के भी सवाल हैं, एक बार जरूर इससे प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और current affairs सबसे महत्वपूर्ण है दोस्तों, 7 से 8 सवाल current affairs के पूछे जा रहे हैं। 2021 और 2022 का current affairs मैंने डाल दिया है, सभी को topic वाइज भी डाल दिया है। बस दोस्तों आपको quiz से प्रैक्टिस टेस्ट करना है, topic वाइज यहाँ पे डाल दिया है और pdf भी दोस्तों ऊपर मिल जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। खेल से संबंधित 2021-22 इंग्लिश में, हिंदी में, दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और साथ साथ आपको इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र, स्टैटिक जीके जिसका भी पढ़ना चाहते हैं सब कुछ एक साथ यहाँ पे मिल जाएगा। और एनसीईआरटी की किताब से दोस्तों आपके साइंस के सवाल ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, इसलिए दोस्तों एनसीईआरटी का किताब को भी मैं यहाँ पे चैप्टर वाइज डाल दूंगा, जिससे कि दोस्तों आपको पूरी तरह से मदद मिलेगा। तो Group D का सारा कंटेंट ऑल इन वन यहाँ पे आपको मिल जाएगा GK Kraze application में। तो download कर लीजिए दोस्तों, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, आलू पर आयोडीन के घोल को गिराएंगे तो जो हिस्सा आयोडीन के घोल के संपर्क में आएगा वो किसकी उपस्थिति के कारण नीला काला हो जाता है। यानी दोस्तों अगर पोटैटो को आयोडीन का घोल में गिराएंगे तो जो हिस्सा दोस्तों आयोडीन के संपर्क में आएगा वो काला नीला हो जाता है। क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि पोटैटो में स्टार्च का प्रेजेंस होता है, स्टार्च की मौजूदगी के कारण वो होता है काला नीला हो जाता है। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, पौधे में गैस विनिमय किसके कारण होता है, यानी what causes gas exchange in plant. तो दोस्तों स्टोमाटा के कारण होता है, यानी विनिमय रंध्र के कारण होता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पूछा गया था, 17 august first shift में पूछा गया था, कोशिकांग का कोई पार्ट्स को चिन्हित करने के लिए पूछा गया था। तो सभी पार्ट्स को इसलिए याद रखिए दोस्तों, कौन सा पार्ट्स पता नहीं, लेकिन ये सवाल पूछा गया था। लाइसोसोम, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, कोशिका द्रव्य, केंद्रकीय झिल्ली, गोल्गी उपकरण, सभी को दोस्तों याद जरूर कीजिएगा कहाँ पे स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा श्वास नली को ढहने से बचाता है, यानी which of the following prevent collapse of wind pipe. तो कार्टिलेज इसका सही आंसर हो जाएगा। ये 17 august first shift में पूछा गया था। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, हृदय से किडनी तक रक्त का परिवहन किसके द्वारा किया जाता है? तो रेनल आर्टरी के द्वारा, यानी गुर्दे की धमनी के द्वारा किया जाता है। first shift august 17 august में ये सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट सवाल है, मानव शरीर में इंसुलिन हार्मोन का कार्य क्या है? What is the function of insulin hormone in human body? सही आंसर होगा दोस्तों, ये ग्लूकोज के स्तर को नियंत्रित करता है, बीपी यानी ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है और ब्लड ग्लूकोज लेवल को भी बैलेंस करता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, मानव शरीर का सामान्य तापमान यानी जो नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है ह्यूमन बॉडी का, फ़ारेनहाइट में पूछा गया है, तो 98.6 फ़ारेनहाइट होगा इसका सही आंसर होगा। 17 august का first shift का सवाल है। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, स्टिप्यूल को लोकेट करने के लिए बोला गया था, ये भी एनसीईआरटी का डायग्राम से सवाल पूछा गया है। तो देख सकते हैं दोस्तों जो स्टिप्यूल है ये है स्टिप्यूल और ये है दोस्तों बड, और याद रखिए ये जो बीच का है मिडरिब है, ये वेन है, और ये जो बाहर है दोस्तों ब्लेड है और ये टिप है, और ये हिस्सा को पेटियोल कहा जाता है, और ये पूरा जो है ये स्टेम है।
नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, अर्जुना ट्री की छाल से किस बीमारी का इलाज किया जाता है? तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज यानी हृदय रोग का इलाज किया जाता है और हाई बीपी को भी कम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, पोलिश चावल खाने से कौन सा रोग होता है? तो बेरी बेरी रोग होता है दोस्तों पोलिश चावल खाने से। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, स्टेम कटिंग से नया पौधा किसमें बनता है? तो स्टेम कटिंग से दोस्तों नया पौधा किसमें बनता है? शुगर कैन में बनता है, रोज प्लांट यानी गुलाब का फूल में बनता है, चंपा का फूल में बनता है, ग्रेप्स में बनता है, जस्मिन फूल में भी बनता है, बनाना एंड कैक्टस में स्टेम कटिंग से नया पौधा बनता है। याद रखिए, यह सवाल भी पूछा गया था।